आप सभी विद्यार्थियों का एक बार पुनः स्वागत है Subhash study centre YouTube channel पर। आज का यह वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है class 9th के छात्रों के लिए, क्योंकि इस वीडियो के द्वारा हम आपके साथ शेयर करेंगे जो सामाजिक विज्ञान का अगला चैप्टर है अपवाह, और इस चैप्टर के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जी हाँ, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो 2022 परीक्षा के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और इससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी जरूर दबाएं। तो यहां पर आप देख सकते हैं पहला प्रश्न क्या है, सुंदरवन डेल्टा किस जानवर का घर है? सुंदरवन डेल्टा किस जानवर का घर है? इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? Royal royal Bengal tiger, royal Bengal tiger, royal Bengal tiger. Sundarban delta किस जानवर का घर है? तो उत्तर क्या हो जाएगा? रॉयल बंगाल टाइगर का घर है सुंदरवन डेल्टा। और अगला मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, कौन सी नदी भारत का दूसरा बड़ा जलप्रपात बनाती है? इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा कि यहां पर उत्तर हो जाएगा कावेरी नदी। कौन सी नदी? कावेरी नदी भारत का दूसरा बड़ा जलप्रपात बनाती है। और अगला मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ब्रह्मपुत्र नदी को जमुना कहाँ कहा जाता है? ब्रह्मपुत्र नदी को जमुना कहाँ कहा जाता है? इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा कि ब्रह्मपुत्र नदी को जमुना बांग्लादेश में कहा जाता है। बांग्लादेश में ब्रह्मपुत्र नदी को क्या कहा जाता है? जमुना कहा जाता है। और यह प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे जरूर तैयार कर लीजिएगा। अगला जो प्रश्न है यह भी काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, प्रायद्वीपीय भारत की पश्चिम की ओर बहने वाली नदी कौन सी है? प्रायद्वीपीय भारत की पश्चिम की ओर, यानी किस दिशा की ओर? पश्चिम दिशा की ओर बहने वाली नदी कौन सी है? तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? नर्मदा नदी। नर्मदा नदी एक ऐसी नदी है जो प्रायद्वीपीय भारत की पश्चिम की ओर, किस ओर? पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है। और अगला जो प्रश्न है यह भी काफी ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वर्षा पर निर्भर करने वाली नदियों को किस नाम से जाना जाता है? ऐसी नदियां जो वर्षा पर निर्भर रहती हैं उन्हें किस नाम से जाना जाता है? यानी जिनका जल जो होता है वर्षा के कारण ही पूर्ण हो पाता है, तो उन नदियों को किस नाम से जाना जाता है? उन नदियों को जाना जाता है, वर्षा पर निर्भर करने वाली नदियों को मौसमी नदियों के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? मौसमी नदियां। मौसमी किस नाम से जाना जाता है कि ऐसी नदियां जो वर्षा के जल पर निर्भर रहती हैं, यानी जिनका जल वर्षा के जल से ही पूर्ण हो पाता है, उन्हें मौसमी नदियां कहा जाता है या मौसमी के नाम से जाना जाता है। अगला जो प्रश्न है काफी ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इस प्रश्न का उत्तर आप जरूर तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि यह जो प्रश्न है 2022 बोर्ड परीक्षा के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पर्वतीय क्षेत्र में गंगा की मुख्य धारा का नाम बताइए। गंगा की धारा का नाम बताइए जो पर्वतीय क्षेत्र में से होकर आती है। तो यहां पर आप देख सकते हैं इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा कि पर्वतीय क्षेत्र में गंगा की मुख्य धारा कौन सी है? भागीरथी। भागीरथी जो कि गंगा की प्रमुख धारा है, यह पर्वतीय क्षेत्र से निकलती है। और अगला जो प्रश्न है, गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा कि गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? तो इसका उत्तर हो जाएगा यमुना नदी। यमुना नदी गंगा नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है, आप ध्यान दीजिएगा। और अगला जो प्रश्न है वह है कुछ इस प्रकार से, वह नदियां जिनमें वर्ष भर जल बहता रहता है किस नाम से जानी जाती हैं? वह नदियां जिनमें वर्ष भर जल बहता रहता है उन्हें किस नाम से जाना जाता है? इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? बारहमासी नदियां। कौन सी नदियां? बारहमासी नदियां। बारह मासी, बारहमासी नदियां, बारहमासी नदियां। वह नदियां जिनमें वर्ष भर जल बहता रहता है उन्हें किस नाम से जाना जाता है या वो किस नाम से जानी जाती हैं? बारहमासी नदियां कहलाती हैं। वह नदियां क्या कहलाती हैं? बारहमासी नदियां। और अगला जो प्रश्न है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, गुरु गोविंद सागर झील किस प्रकार की झील है? जो गुरु गोविंद सागर झील है यह किस प्रकार की झील है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा कि गुरु गोविंद सागर जो झील है कृत्रिम प्रकार की झील है। कैसी? कृत्रिम प्रकार की झील है। और जो प्राकृतिक होती हैं उन्हें प्रकृति के द्वारा बनाया जाता है, चाहे वो झील हो चाहे कोई अन्य चीज हो, उसे प्रकृति निर्मित करती है और जो कृत्रिम होती है उसे मनुष्य के द्वारा अथवा आधुनिक यंत्रों के द्वारा बनाया जाता है। तो गुरु गोविंद सागर जो झील है यह कृत्रिम झील है, इसका निर्माण किया गया है मनुष्यों और आधुनिक यंत्रों के द्वारा। और जो प्राकृतिक होती हैं झीलें उनका निर्माण प्रकृति के द्वारा ही हुआ होता है। इतना आप ध्यान दीजिएगा, कृत्रिम वह वस्तुएं होती हैं जिनका निर्माण मनुष्य करता है और प्राकृतिक वह चीजें होती हैं जिन्हें प्रकृति के द्वारा निर्मित किया जाता है। तो अगला प्रश्न है, सिंधु नदी की कौन सी सहायक नदी का स्रोत हिमाचल प्रदेश में है? प्रश्न क्या है कि सिंधु नदी की कौन सी सहायक नदी का स्रोत हिमाचल प्रदेश में है? इसका उत्तर क्या हो जाएगा? इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा कि सिंधु नदी की जो चेनाब नदी है, सिंधु नदी की जो चेनाब नदी है जो कि सहायक नदी है किसकी? सिंधु नदी की, और इसका जो स्रोत है कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में। सिंधु नदी की कौन सी सहायक नदी का स्रोत हिमाचल प्रदेश में है? तो उत्तर क्या हो जाएगा? चेनाब नदी। किसका है स्रोत? चेनाब नदी, जो कि सिंधु नदी की सहायक नदी है, और इसका स्रोत कहाँ से है, उद्गम कहाँ से है? हिमाचल प्रदेश से है, हिमाचल प्रदेश में है। अगला मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, पृथ्वी पर स्वच्छ, यहां पर जल होना चाहिए, स्वच्छ जल की उपलब्ध मात्रा बताइए। पृथ्वी पर स्वच्छ जल की उपलब्ध मात्रा बताइए। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा कि पृथ्वी पर स्वच्छ जल की मात्रा कितनी है? तो पृथ्वी के धरातल पर, पृथ्वी के धरातल पर, पृथ्वी के धरातल पर, पृथ्वी के धरातल पर, आप ध्यान दीजिएगा, यह प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसे आप जरूर नोट करिएगा। इस प्रश्न का उत्तर, पृथ्वी के धरातल पर लगभग कितने प्रतिशत? इकहत्तर प्रतिशत जल है। कितने प्रतिशत है? इकहत्तर प्रतिशत जल है, यानी पृथ्वी का जो भाग है इकहत्तर प्रतिशत भाग जल से ढका हुआ है, लेकिन इसका जो है सत्तानवे प्रतिशत जल, कितना प्रतिशत? इसका जो है सत्तानवे प्रतिशत जल जो है नमकीन है। क्या है? लवणीय जिसे कहा जाता है। सत्तानवे प्रतिशत जल नमकीन है, यानी खारा है, समुद्रों का जल है। और आगे आप क्या ध्यान दीजिएगा कि मात्र तीन प्रतिशत जल ही, कितना? मात्र तीन प्रतिशत, मात्र तीन प्रतिशत जल ही क्या है? मात्र तीन प्रतिशत जल ही स्वच्छ रूप में पाया जाता है। किस रूप में पाया जाता है? स्वच्छ रूप में पाया जाता है। आप ध्यान दीजिएगा कि पृथ्वी का जो धरातल है तो लगभग इकहत्तर प्रतिशत जल से ढका है। किससे?
जल से ढका हुआ है और सत्तानवे प्रतिशत जो जल है यह नमकीन है यानी खारा है। क्या है? खारा है, समुद्रों का जल है। और तीन प्रतिशत मात्र, कितने प्रतिशत? मात्र तीन प्रतिशत जल स्वच्छ रूप में पाया जाता है और साथ ही स्वच्छ जल का तीन चौथाई भाग हिमानी के रूप में, स्वच्छ जल का कितने? तीन चौथाई, कितना? तीन चौथाई जो भाग है, तीन चौथाई भाग वह किस रूप में? हिमानी के रूप में, हिमानी यानी बर्फ के रूप में पाया जाता है। कितने? तीन प्रतिशत का जो है तीन चौथाई भाग हिमानी यानी बर्फ के रूप में, किस रूप में? बर्फ के रूप में पाया जाता है। आप ध्यान दीजिएगा, पृथ्वी के धरातल पर इकहत्तर प्रतिशत जल है, सत्तानवे प्रतिशत नमकीन यानी खारा पानी है, लेकिन इकहत्तर प्रतिशत का जो सत्तानवे परसेंट आता है यह खारा पानी है, तथा जो तीन प्रतिशत बचता है यह जो है क्या है? यह है स्वच्छ जल, और इसमें से तीन चौथाई भाग जो है वह बर्फ के रूप में पाया जाता है। तो ये है मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, इसे आप जरूर तैयार कर लेंगे और आप कमेंट कीजिएगा कि आपको ये प्रश्न कैसे लगे और आपको क्या करना है, इस वीडियो को अपने मित्रों में शेयर जरूर करते रहना है। अपनी पढ़ाई को करना बंद मत करें, क्योंकि अब आपकी परीक्षाएं होनी है और अब आप मेहनत और लगन के साथ पढ़ते रहिए। जय हिंद।